नमस्ते गाइस, और आज की वीडियो में बात करते हैं ufc 298 की टाइमिंग क्या रहने वाली है। इस पूरे इवेंट को यानी कि main card and also prelim card, इन दोनों को कहां पर देख सकते हैं। यस, आज की वीडियो में Prelim कार्ड को लेकर भी एक काफी गुड न्यूज है, क्योंकि अब Prelim कार्ड को भी हम इजीली देख सकते हैं। तो इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर से देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please make sure to subscribe the channel. Also इसी के साथ ufc 298 में जो फाइटर्स फाइट करने वाले हैं उनमें से एक फाइटर इंजर्ड हो चुका है और उस फाइटर को किसने रिप्लेस किया है उसके बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। अब छोटी सी एक और चीज मैं ऐड करना चाहता हूं कि वीडियो के एंड में मैं मेन इवेंट यानी कि Alexander Volkanovski और ilia topuria की बात भी करने वाला हूं, तो जिनको इन दोनों के बारे में छोटी सी टॉक सुननी है तो प्लीज मेक श्योर कि तुम वीडियो को एंड तक देखो। अब सबसे पहले अगर ufc 298 की टाइमिंग की बात करें तो ये पूरा इवेंट संडे यानी कि कल स्टार्ट होने वाला है, जहां पर ufc 298 के अर्ली Prelim स्टार्ट होंगे कल सुबह पांच बजे से, यानी कि tomorrow morning five A M onwards UFC 298 का अर्ली Prelim कार्ड स्टार्ट होगा। और अब इसके बाद Prelim कार्ड की बात करें तो ये कार्ड स्टार्ट होगा कल सुबह साढ़े छह बजे से, यानी कि अर्ली Prelim कार्ड के बाद सिक्स थर्टी एम ऑनवर्ड्स ये Prelim कार्ड स्टार्ट हो जाएगा। अब Main Card की बात करें तो ufc 298 का ये Main Card स्टार्ट होने वाला है कल सुबह साढ़े आठ बजे से, यानी कि tomorrow morning eight thirty M onwards main card start हो जाएगा। अब ये तो मैं अप्रोक्सीमेट लगा के चलो कि Main Card की टाइमिंग एट थर्टी रखी है, तो इसका मतलब ये होगा कि जब Main Card की पहली फाइट यानी कि एंथनी हर्नांडेस और रोमन कॉपिलोव की जब तक फाइट स्टार्ट होगी तब तक जो टाइम होगा वो नौ बजे के अराउंड होगा। तो इसीलिए जो को मेन इवेंट है जहां पर रॉबर्ट विटेकर और पॉलो कोस्टा फाइट करने वाले हैं वो हम बोल सकते हैं कि स्टार्ट होगा दस या फिर साढ़े दस बजे के बाद। अब मेन बात आती है कि इन सारी फाइट्स को देखे कहां पर। अब ये तुम्हें पता होगा कि पहले Prelim कार्ड को अगर देखना था तो फिर या तो ufc फाइट पास को खरीदो या ऑब्वियसली किसी क्रैक स्ट्रीम को देखो। बट अब जो भी ufc के Prelim कार्ड को भी देखना चाहता है तो मोस्ट लाइकली ये जो Prelim कार्ड है ये सोनी लिव ऐप पर शो होने वाला है। अब ये जो तुम स्क्रीनशॉट देख रहे हो ये मैंने खुद लिया है, जहां पर तुम सब देख सकते हो कि ufc 297 शो हो रही है, जहां पर ufc 297 का Prelim कार्ड भी शो हो रहा है। Prelim की मेन इवेंट में ब्रैड कटोना ने फाइट की थी, तो मैंने खुद पर्सनली सोनी लिव ऐप पर ही पूरा ufc 297 का कार्ड देखा है, जहां पर मैंने Main Card भी देखा है एंड ऑल्सो Prelim कार्ड भी देखा है। तो इसीलिए बहुत ही ज्यादा चांसेस हैं कि ufc 298 का Prelim कार्ड भी सोनी लिव ऐप पर शो होगा और इसीलिए मैं तो हाईली रिकमेंड करूंगा कि तुम सोनी लिव ऐप की सब्सक्रिप्शन ले लो। अब मंथली का मुझे आइडिया नहीं है, शायद से 200 या फिर 300 की पड़ती है, बट मेरा सजेशन है कि तुम एक साल की ले लो क्योंकि वो सिर्फ पड़ती है 799 या फिर 899 की। तो जिसको Prelim कार्ड देखना है उसके लिए बहुत अच्छी गुड न्यूज। बट अब फ्री की भी बात कर लेते हैं, जहां पर ufc 298 के Main Card की बात करें तो टीवी पर हम इस कार्ड को फ्री में देख सकते हैं। सोनी 10-1, 10-2, 10-3, ऑल्सो 10-4, इन सारे में से किसी ना किसी चैनल पर यह पूरा इवेंट शो होने वाला है। अब कुछ लोग मेरी तरह घर से बाहर हैं तो वो तो टीवी नहीं देख सकते, तो इसलिए इस Main Card को फ्री में देखने के लिए दो और ऑप्शंस हैं, जहां पर पहला तो है जियो टीवी ऐप और सेकंड है एयरटेल की ऐप एक्सट्रीम प्ले। अब वैसे तो इन दोनों एप्लीकेशन में ufc 298 का Main Card शो होना चाहिए, बट ये मैं अभी बोल देना चाहता हूं कि ये थोड़ा सा रिस्की है क्योंकि लास्ट टाइम जियो टीवी ऐप पर ये इवेंट शो नहीं हुआ था।
तो डेफिनेटली एक बार जरूर से चेक कर लेना। और अब इसके बाद जिन लोगों को पीसी या फिर लैपटॉप या इवन अगर फोन्स में देखना है तो ऑब्वियसली बेस्ट ऐप रहती है सोनी लिव ऐप। बट जैसे मैंने पहले कहा था कि सोनी लिव ऐप में देखने के लिए सब्सक्रिप्शन लेनी होगी, but I think Sony Liv app की सब लेना वर्थ इट है, क्योंकि एक तो तुम Prelim कार्ड भी देख पाओगे, Main Card भी देख पाओगे, एंड ऑल्सो इसी के साथ बाकी भी जो स्पोर्ट्स होती हैं लाइक फुटबॉल, क्रिकेट, एनएफएल या बाकी स्पोर्ट्स, वो सारी भी इसी सब्सक्रिप्शन से चल पड़ेंगी। तो I hope so मैंने काफी क्लियरली इन चीजों को क्लियर कर दिया है कि कहां पर Main Card एंड अब ऑल्सो Prelim कार्ड भी हम सब देख सकते हैं। और अब बात करते हैं कौन सी फाइट कैंसिल हुई है और कौन से फाइटर ने उस फाइट को सेव किया है और लास्ट मोमेंट्स में रिप्लेसमेंट की है। अब जैसे मैंने अपनी प्रिडिक्शन वीडियो में कहा था कि इस Prelim कार्ड की जो हैवी वेट फाइट है जहां पर मार्कोस डिलिमा और जस्टिन टाफा की जो फाइट होगी वो Prelim कार्ड की सबसे बेस्ट फाइट हो सकती थी। अब थी इसलिए क्योंकि जस्टिन टाफा अनफॉर्चुनेटली इंजर्ड हो चुका है। अब जस्टिन टाफा तो इंजर्ड हो चुका तो ये फाइट ऑलमोस्ट कैंसिल हो गई थी, but guess what, Justin Tafa का जो यंगर ब्रदर है यानी कि जूनियर टाफा, वो अपने भाई को रिप्लेस कर रहा है और वेन से सिर्फ पांच मिनट पहले उसने अपना वेट दिया, वो वेट में आया और अब उसकी एक्सट्रीमली शॉर्ट नोटिस में फाइट होने वाली है मार्कोस डिलेमा के साथ। पर्सनली मुझे ये चीज काफी बैड एस लगी कि एक भाई इंजर्ड हो गया बट कोई प्रॉब्लम नहीं, जो उसका यंगर ब्रदर है वो स्टेप इन कर रहा है और अब वो फाइट करेगा। अब कल बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, मैं बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूं क्योंकि कल ये मोमेंट आने वाली है जहां पर या तो फिर ilia topuria Alexander Volkanovski को नॉकआउट करने वाला है एंड ओवरनाइट एक बहुत ही बड़ा सुपरस्टार बनने वाला है, या फिर, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, या फिर Alexander Volkanovski Ilia Topuria को बुरी तरह से हम्बल करने वाला है। Ilia Topuria ने अपनी ट्रैश टॉक से जिस वे से वो Conor की तरह एक्ट कर रहा है उन सबको मिला दो, उसने अपने आप को सिर्फ दो चॉइसेस दी हैं, या तो वो इस फाइट के बाद सुपरस्टार बनने वाला है या फिर उसकी बहुत ज्यादा बेइज्जती होने वाली है। वो डेफिनेटली बहुत ज्यादा ट्रोल होगा, उसको सारे लोग फिर Conor वानाबी बोलने लग पड़ेंगे। तो let's see कल क्या होता है। वैसे तो अब ये बोलना नहीं चाहिए बट क्योंकि Ilia Topuria काफी कुछ Conor की तरह कर रहा है तो जस्ट इमेजिन करो अगर Conor के ही तरह सिर्फ 13 सेकंड्स में Ilia Topuria Alexander को नॉकआउट कर देता है। अब मुझे तो ये चीज इंपॉसिबल लगती है बट एक सेकंड के लिए जस्ट इमेजिन अगर ये हो जाता है, जिस लेवल का Ilia Topuria फेमस होने वाला है वो I think बहुत इंसेन होगा। But personally I think Alexander Volkanovski इस फाइट को जीतने वाला है। वही इस डिवीजन का एक ट्रू किंग है जो Ilia Topuria के ही तरह इसी डिवीजन में Undefeated है। वो शायद से फाइव टाइटल डिफेंसेस में है। अब अगर मैंने गलत बोला तो मुझे करेक्ट कर देना, बट I do think कि फाइव ही है, तो इस फाइट के बाद I think Alexander six पे पहुंच जाएगा। So it's gonna be amazing. और इसी हाई नोट पे इस वीडियो को एंड करते हैं। तो अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।